हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बच्चों का फेवरेट chocolate cake. इस केक को बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आप अपने बच्चों के लिए इस केक को हर हफ़्ते बनाएँगे। इस केक को हम healthy तरीके से बनाकर तैयार करेंगे, क्योंकि इसे हम मैदे से नहीं बल्कि चावल के आटे से तैयार करेंगे। अगर आप इस केक को हर हफ़्ते बनाएँगे तभी आपके बजट में ही रहेगा, क्योंकि इसे बनाने के लिए हमने कोई महँगी चीज़ों का यूज़ नहीं करना है। तो इसे बनाने से पहले एक ज़रूरी चीज़ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी आएगी तो घंटी की ऑल ऑप्शन को आपने ज़रूर प्रेस करना है, जिससे कि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले हमने लेना है भारी तले वाला इस तरह का पैन। आप इस तरह का एल्यूमिनियम का पैन भी ले सकते हो और स्टील का पैन भी ले सकते हो। अब बटर पेपर बनाने के लिए हमने कोई खर्चे में नहीं पड़ना है तो हमने क्या करना है, सिंपल कोई वाइट पेपर लेना है। अब जितना आपका पैन का घेरा होगा उससे आपने क्या करना है, छुरी से या इस तरह से आपने पिलर से इसे मार्क करना है और इसे कैंची से काट देना है। तो इस तरह से मैंने चार शीट से चार बटर पेपर इकट्ठे ही काट लिए हैं ताकि बाद में भी काम आ जाए। अब इस पैन को हमने रिफाइंड ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है और इसी में हमने जो कटिंग की थी पेपर की उसे भी डाल देना है और उसे भी अच्छे से हमने ऑयल से ग्रीस कर लेना है। इस तरह से बाहर से हमें बाज़ार से कोई बटर पेपर खरीदने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो आप इसे बिना बटर पेपर के भी बना सकते हो, पर कई बार क्या होता है कि नीचे तले में हमारा केक जो है वो लग जाता है, तो बटर पेपर लगाने से हमारा केक इजीली बाहर आ जाता है। सबसे ज़रूरी चीज़ कि एक ही बाउल से आपने इस रेसिपी में पूरा नाप रखना है। आप कोई भी छोटा या बड़ा किसी भी तरह का बाउल ले लें। आधा बाउल मैंने इसमें डाला है मिल्क पाउडर, उसके बाद मैंने पौना बाउल डाला है पिसी हुई चीनी और बाउल का तीसरा हिस्सा हमने लिया है रिफाइंड ऑयल और पौना बाउल हमने लिया है उबला हुआ ठंडा दूध। अब इस घोल को हमने तीन मिनट तक अच्छे से बीट करना है। तो आप इसे विस्कर से भी बीट कर सकते हो या चम्मच से भी बीट कर सकते हो। इसे तीन मिनट बीट करने के बाद अब हमने साइड पे रख देना है। अब हमने लेना है खाने वाला नमक। नॉर्मली जो नमक हम यूज़ करते हैं, मैंने ये यूज्ड नमक लिया है, इसे एक साल से मैं यूज़ कर रही हूँ, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो इसे हमने कुकर में डालकर इस तरह से फैलासा देना है। अब कुकर को हमने गैस पर बिल्कुल धीमी आंच पर गर्म होने के लिए रख देना है। आप इस केक को कुकर में भी बना सकते हो या पतीले में भी बना सकते हो या कढ़ाई में भी बना सकते हो, बस ढक्कन हमारा टाइट होना चाहिए। अब हमने लेना है एक बाउल चावल का आटा। तो इस चावल के आटे को हमने छान कर उस घोल में डालना है जो घोल हमने पहले तैयार करके रखा था। और हमने लेनी है आधा बाउल बारीक वाली सूजी। सूजी अगर आपके पास मोटी है तो पहले उसे मिक्सी में पीस लें। अब ढाई चम्मच हमने लेने हैं कोको पाउडर। आपने चॉकलेट पाउडर नहीं लेना है, कोको पाउडर थोड़ा डार्क से कलर का होता है, उससे कलर बहुत बढ़िया आता है। अब हमने लेना है आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं लेना है, आपने बेकिंग पाउडर लेना है। अब हमने लेना है एक पाउच इनो। इनो आप इसमें ग्रीन भी डाल सकते हो और ब्लू कलर का भी डाल सकते हो। हाँ, एक ज़रूरी चीज़ मैं आपको बता देती हूँ कि एक पाउच इनो और आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर के लिए हमने कितना चावल का आटा लिया है।
तो मैंने जो नाप वाला बाउल लिया है, उसमें मेरा 200 ग्राम चावल का आटा आता है। उस हिसाब से ही मैंने बेकिंग पाउडर और इनो को डाला है। अब इस मिक्सचर को हमने बिल्कुल ज़ोर लगा के बीट नहीं करना है, हल्के हाथों से इन सारी चीज़ों को मिक्स करते जाना है। तो इसके लिए मैंने लिया है एक बाउल ठंडा उबला हुआ दूध। तो दूध हमने इकट्ठा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाना है ताकि कोई लम्स ना बने इस आटे के। आपने एक एक स्टेप को ध्यान से देखना है, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अब दूध हमने इसमें कितना लेना होता है, इसका मैं थोड़ा सा आपको आइडिया सा दे देती हूँ कि जितना हमने चावल का आटा और सूजी ली थी, बस उतना ही हमारा इसमें दूध डलता है। अगर दूध की क्वांटिटी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो भी जाए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि डिपेंड करता है कि आपकी सूजी कितनी बारीक है या चावल का आटा आपका कितना बारीक है। अब इस केक में बाज़ार वाला फ्लेवर देने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ हमने लेनी है वनीला एसेंस। तो आधा चम्मच हमने इसमें वनीला एसेंस का डाला है। अब इस केक वाले मिक्सचर को हमने बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स कर लिया है। इसे मिक्स करने में हमारे हार्डली पाँच या छः मिनट लगते हैं। केक के मिक्सचर को पैन में डालने से पहले हमने थोड़ा हल्का सा ब्रश चला लेना है। केक के बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से हमारी होनी चाहिए। पैन को कुकर में डालने से पहले हल्का सा टैप कर लें। अब इस पैन को हमने कुकर में डाल देना है। तो कुकर हमारा अच्छे से प्री हीट हो चुका है। अब इस कुकर को हमने प्लेट का ढक्कन लगा के 30 से 35 मिनट तक अच्छे से बेक होने देना है। आप इसमें कुकर का ढक्कन भी लगा सकते हो। फिर आपने वॉशर और सीटी को निकाल लेना है। इस कुकर को आपने सेकंड नंबर वाले चूल्हे पे बिल्कुल धीमी आंच पे 30 से 35 मिनट तक बेक होने के लिए रखना है। जब तक हमारा केक बेक होगा तब तक हमने चॉकलेट गनाश तैयार कर लेना है। चॉकलेट गनाश बनाने के लिए हमने लिया है एक बाउल दूध। दूध में हमने डाली है तीन चम्मच पिसी हुई चीनी और आधा छोटा चम्मच चावल का आटा। ये आपने चावल का आटा सिर्फ आधा छोटा चम्मच ही डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर है तो चावल के आटे के बदले में आप इसमें कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें मैंने ऐड किया है दो चम्मच कोको पाउडर, जिससे कि इसमें बहुत ही बढ़िया चॉकलेटी फ्लेवर आता है। इन सब चीज़ों को पहले हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है, उसके बाद ही हमने गैस पर रखना है। इन सब चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस पैन को हमने बिल्कुल स्लो आंच पर गैस पर रख देना है। गैस की आंच को आपने ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं करना है, बिल्कुल धीमी आंच पर इसे हमने लगातार हिलाते जाना है, क्योंकि जैसे जैसे उबाल आता जाएगा घोल हमारा वैसे ही गाढ़ा होता जाएगा। अब इस घोल में उबाल आ गया है। अब इसे हमने एक डेढ़ मिनट तक अच्छे से धीमी आंच पर पकने देना है। मुझे इसे पकाते हुए डेढ़ मिनट हो गया है, घोल भी गाढ़ा हो गया है। अब हमने इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। इस गनाश में चॉकलेटी शाइन लाने के लिए अब हमने क्या करना है कि इस गर्म गनाश में एक चम्मच बटर का ऐड करना है। इस बटर को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इस गनाश को हमने ठंडा होने देना है ताकि ये गनाश हमारा थोड़ा और थिक हो जाए। इस केक को रखे हुए मुझे 38 मिनट हो गए हैं। इसके बाद ही मैं इसे चेक कर रही हूँ। बेक होने के बाद केक का बहुत ही बढ़िया चॉकलेटी कलर आ गया है। ये काफ़ी अच्छे से फूल गया है और काफ़ी फूलने की वजह से इसमें क्रैक्स भी आ गए हैं। तो छुरी हमारी इस तरह से जब क्लीन आए तो इसका मतलब है कि केक हमारा अच्छे से बेक हो गया है। अब जो चॉकलेट गनाश हमने बनाकर रखा था वो भी काफ़ी ठंडा हो गया है और गाढ़ा भी हो गया है। इस गनाश में मुझे मीठा थोड़ा कम लगा तो एक चम्मच मैंने इसमें पीसी हुई चीनी और ऐड की है।
इस
केक टिन को पहले हमने अच्छे से ठंडा होने देना है।
उसके बाद ही हमने इस तरह से छुरी से इसके कॉर्नर्स निकालने हैं। जब केक टिन गर्म हो तब आपने इसे बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है, पूरी तरह से ठंडा होने देना है, उसके बाद ही इसे निकालना है। इस केक टिन में हमने प्लेट का ढक्कन लगा के इस तरीके से इसे निकाल लेना है। बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बनकर तैयार हुआ है। चावल के आटे का ये केक बहुत ही टेस्टी बनता है। वैसे तो आप इसे बिना चॉकलेट गनाश के भी इंजॉय कर सकते हो। अब ऊपर का सरफेस हमने थोड़ा सा इस तरह से कट करके थोड़ा फ्लैट सा कर लेना है। आप नीचे वाली साइड को भी ऊपर की तरफ रख सकते हो। अब हमने प्लेट के ऊपर माइक्रोवेव का स्टैंड रख लेना है या इस तरह का छोटा वाला स्टैंड रख लेना है। चॉकलेट गनाश भी हमारा ठंडा होके गाढ़ा हो गया है। बस इतना सा गाढ़ा ये होना चाहिए। अब हमने स्टैंड के ऊपर केक को इस तरीके से रख लेना है और इस गनाश को हमने इस तरीके से केक के ऊपर डालना है। इस तरीके से केक पर बहुत बढ़िया तरीके से चॉकलेट की कोटिंग हो जाती है। जो एक्स्ट्रा जो हमारा गनाश नीचे जा रहा है वो प्लेट में इकट्ठा होता जाएगा। आप जिसे भी इस केक को खिलाओगे तो कोई अंदाज़ा नहीं लगा पाएगा कि इसे आपने मैदे से नहीं बल्कि चावल के आटे से बनाया है। केक को दूसरी प्लेट में डालने के लिए इस तरीके की आपने बड़ी वाली दो छुरियाँ ले लेनी है। आप इस केक को स्पैचुला से भी उठाकर दूसरी प्लेट में रख सकते हो। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो इस बचे हुए चॉकलेट गनाश की आप टेंशन ना लें, थोड़ी ही देर में प्लेट साफ़ हो जाती है। बचे हुए चॉकलेट गनाश को आप फ्रिज में रखकर तीन चार दिन तक यूज़ कर सकते हो।
इस
बचे हुए चॉकलेट गनाश को आप चॉकलेट ब्राउनी में, चॉकलेट पुडिंग में या फिर चॉकलेट कुकीज़ में डालकर यूज़ कर सकते हो। इस केक को कट करने से पहले आपने 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देना है ताकि गनाश थोड़ी सी सेट हो जाए। इस केक को फ्रिज में 10 मिनट रखने के बाद मैं इसे कट कर रही हूँ। ये केक इतना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है कि इसे आप किसी भी तरीके से काटें, छोटे या बड़े साइज़ में, बड़ी आसानी से इसके पीसेस कट जाते हैं। मैंने इस केक को बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है तो इसे मैं किसी भी चीज़ से गार्निश नहीं कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे सिल्वर पर्ल से भी इसे गार्निश कर सकते हो या कद्दूकस करके भी आप चॉकलेट को इस पर डाल के गार्निश कर सकते हो। आप भी इस चावल के आटे से बने इस healthy केक को अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए बनाएं और इन्जॉय कीजिए। Thanks for watching.